नमस्कार दोस्तों, मैं हूं dr arpana. स्वागत है आप सब लोगों का आपके अपने चैनल में। दोस्तों, इस चैनल में हम लोग बात करते हैं कि कैसे homeopathy की दवाइयाँ हमें अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में मदद कर सकती है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे कि डायबिटीज़ के साथ आप अपने आँखों का कैसे ख्याल रख सकते हैं, आँखों का आप कैसे ध्यान रख सकते हैं, कौन सी हमारी homeopathy की दवाइयाँ हैं जो इसमें आपको मदद कर सकती है। दोस्तों, डायबिटीज़ के वजह से आपको कॉम्प्लिकेशंस जैसे डायबिटिक रेटिनोपैथी जिसमें आंखों में समस्या हो जाती है, डायबिटिक न्यूरोपैथी जिसमें नसों में कमज़ोरी आ जाती है, डायबिटिक नेफ्रोपैथी जिसमें आपके बॉडी में किडनीज में या रीनल सिस्टम में प्रॉब्लम आती है। तो डायबिटीज़ अपने साथ बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स को भी नुकसान पहुंचाती है। तो आज हम जानेंगे आंखों के बारे में, डायबिटिक रेटिनोपैथी के बारे में कि डायबिटीज़ के साथ कैसे रखें आंखों का ख्याल और homeopathy की दवाइयाँ। तो दोस्तों, अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि आप अपडेटेड रहें। मैं जो भी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ आप उसे मिस नहीं करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का topic, diabetic retinopathy and homeopathy. Diabetes के वजह से आपकी जो ब्लड सर्कुलेशन है या जो रक्त कोशिकाएं हैं, इसमें ब्लड सर्कुलेशन में प्रॉब्लम आ सकती है। डायबिटिक रेटिनोपैथी में क्या होता है, आंखों को जो नसें सप्लाई कर रही है, आंखों को जो ब्लड वेसल सप्लाई कर रही है, उसमें ऑब्स्ट्रक्शन आ सकता है। ये जो छोटी-छोटी सी ब्लड वेसल्स होती हैं, इसमें जब ऑब्स्ट्रक्शन आता है तो आपको विजन रिलेटेड कंप्लेंट्स या प्रॉब्लम आती है। इसी को हम कहते हैं डायबिटिक रेटिनोपैथी। तो क्या होता है, रेटिना जो आंखों का लाइट सेंसिटिव पार्ट है, यहाँ जो ब्लड वेसल सप्लाई करती है, जब इनमें ऑब्स्ट्रक्शन या रुकावट आती है तो इसको हम कहते हैं डायबिटिक रेटिनोपैथी। अब ये भी दो तरह का हो जाता है, एक है नॉन प्रोलिफरेटिव डायबिटिक रेटिनोपैथी और दूसरा है प्रोलिफरेटिव डायबिटिक रेटिनोपैथी। तो क्या होता है, ये जो रुकावट आती है इसके वजह से नए ब्लड वेसल्स बनने लगते हैं। तो नॉन प्रोलिफरेटिव में ब्लड वेसल्स नहीं बने, ये कंपैरेटिवली बेटर सिचुएशन है। इससे advance stage proliferative diabetic retinopathy जिसमें ब्लड वेसल्स बन गए, ये और एडवांस स्टेज है। इसमें प्रेशर के वजह से ऑप्टिक नर्व डैमेज हो सकता है, विजन लॉस हो सकता है। तो बेसिकली जो हमारा नॉन प्रोलिफरेटिव डायबिटिक रेटिनोपैथी है ये बेटर है प्रोलिफरेटिव डायबिटिक रेटिनोपैथी से।
अब आपको अपना एनुअल आई एग्जामिनेशन कराना ये ज़रूरी है। प्यूपिल डायलेट करके जो एग्ज़ाम करते हैं वो करना ज़रूरी है। आपको F A fluorescein angiography, O C T, optical coherence tomography, ये सब टेस्ट एनुअल बेसिस पे कराना चाहिए अपने आँखों के सेहत के बारे में जानने के लिए। अब हम बात करते हैं कि अगर आपका शुगर कंट्रोल में है, आप टेस्ट वगैरह सब कराते हैं, तो भी क्या ऐसी homeopathy की दवाइयाँ हैं जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए जो आँखों के हेल्थ के लिए या डायबिटीज़ से रिलेटेड रेटिनोपैथी के लिए अच्छे हैं। तो दोस्तों, हमारी सबसे पहली मेडिसिन स्ट्रेमोनियम, स्ट्रेमोनियम जिसे हम थॉर्न एप्पल के नाम से भी जानते हैं, ये जो दवा है स्ट्रेमोनियम, ये आपको मदद करती है जब आपको सब कुछ थोड़ा सा सूजा हुआ सा दिखता है, स्वेलन दिखता है, आपको सारी चीज़ें बड़ी बड़ी सी दिखती है, मोटी मोटी सी दिखती हैं। रात को देखने में प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, डार्क में, अंधेरे में आपको देखने में प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। तो जब ऐसे लक्षण होते हैं तो स्ट्रेमोनियम एक अच्छी मेडिसिन है जिसे आप कंसिडर कर सकते हैं। दोस्तों, अगली हमारी मेडिसिन है टेबेकम। तो टेबेकम डायबिटिक रेटिनोपैथी में अगर आपकी हिस्ट्री है टोबैको वगैरह ज़्यादा लेने की या स्मोकिंग करने की और इसके वजह से आपको आंखों में समस्या आ रही है, वीनस कंजेशन, हाइपरेमिक कंडीशन हो रहा है, इसके वजह से हो सकता है ऑप्टिक नर्व में प्रेशर पड़े और वो डैमेज हो, तो अगर ऐसी कंडीशन हो रही है तो ये टेबेकम मेडिसिन जो है आपको मदद कर सकती है। विजन लॉस होना, विजन कम हो जाना, एक आई में टेम्परेरीली, इस तरह के सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। स्ट्रेबिस्मस, आंखों के मसल्स कमज़ोर हो जाना, क्रॉस आई होना, ये भी लक्षण होते हैं। इसके साथ साथ फ्लोटर्स की समस्या भी हो सकती है। तो अगर ऐसे लक्षण हैं तो टेबेकम मेडिसिन आपको मदद कर सकती है। नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है कोनियम। ये जो कोनियम मेडिसिन है ये कंजंक्टिवाइटिस या कंजंक्टिवा में अगर अल्सरेशन हो रहा है, फिक्टेनुलर कंजंक्टिवाइटिस, कॉर्नियल अल्सरेशन, इनमें अच्छा काम करती है। कोनियम में आर्टिफिशियल लाइट से प्रॉब्लम होती है, फोटोफोबिया होती है, लाइट से दिक्कत है, आंखों में से पानी आता है, लेक्रिमेशन होता है और आपका जो विजन है वो कमज़ोर हो रहा है, डिम हो रहा है विजन, तो ऐसे में कोनियम मेडिसिन का प्रयोग किया जा सकता है। दोस्तों, अगली हमारी मेडिसिन है हायोसाइमस। हायोसाइमस में क्या होता है कि जो ऑब्जेक्ट है उनका बॉर्डर में ऐसा लगता है कलर्ड दिख रहा है, तो कलर्ड आउटलाइन दिखती है। कोई चीज़ आप देख रहे हैं उसका लग रहा है उसका जो बॉर्डर है वो कलर्ड है, तो ऐसा कलर्ड आउटलाइन या कलर्ड बॉर्डर आपको दिख सकता है। इसके अलावा जो आईलिड है वो फोर्सिबली एकदम से क्लोज हो जाता है, तो फोर्सिबली आईलिड क्लोज होना, कलर्ड आपको बॉर्डर्स या मार्जिन दिखना, इसमें ग्लूकोमा की भी समस्या हो सकती है। इसके अलावा स्पार्क से दिखने, स्पार्कलिंग टाइप दिखना या चिंगारी जैसे दिखनी, इस तरह के भी हमें लक्षण मिल सकते हैं हायोसाइमस में।
दोस्तों नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है सीपिया। सीपिया एक मोस्टली फीमेल ओरिएंटेड मेडिसिन है, तो अगर महिलाओं को समस्या है, डायबिटिक रेटिनोपैथी की प्रॉब्लम है, मेनोपॉजल उनका एज है और उसके बाद समस्या ज़्यादा हो गई है, हो सकता है कोई यूटेराइन या ओवेरियन भी सिम्टम हमें साथ में देखने को मिल रहा है, फ्लोटर्स की समस्या है, छोटे छोटे ब्लैक ब्लैक धब्बे मस्का वॉलिटेंटिस या फ्लोटर्स की समस्या साथ में हो रही है, मेंटली इरिटेबिलिटी है, बहुत चिड़चिड़ापन है और साथ में आंखों की भी समस्या हो रही है, तो हम सीपिया मेडिसिन को कंसिडर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी कुछ मेडिसिन्स। मेडिसिन्स और भी हैं, वो सिम्टम पे डिपेंड करता है कि क्या आपके लक्षण हैं, अकॉर्डिंगली दवा है। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन अबाउट डायबिटीज़ और डायबिटीज़ से होने वाली आंखों की दिक्कत या डायबिटिक रेटिनोपैथी। दो प्रकार के ये होते हैं, नॉन प्रोलिफरेटिव डायबिटिक रेटिनोपैथी और प्रोलिफरेटिव डायबिटिक रेटिनोपैथी। मैं उम्मीद करती हूँ कि अभी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया डायबिटिक रेटिनोपैथी के बारे में, आपने इसको पसंद किया है। तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, वीडियो को आप लाइक करें, अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप पाते रहें। अगर आप चाहते हैं मेरे से अपॉइंटमेंट बुक करना, जाए मेरे वेबसाइट dr arpana डॉट कॉम पे और वहाँ बड़े ही आसानी से आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो मेरे ऑफिस के WhatsApp नंबर पे केवल WhatsApp के माध्यम से मैसेज भेज सकते हैं, वहाँ पे भी आप लोगों को अपॉइंटमेंट की सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching.